नमस्कार दोस्तों, ये बिग ब्रेकिंग लेकर आ रहे हैं हम और इस वक्त जो बहुत बड़ी खबर आप तक हम पहुंचाने जा रहे हैं वो है सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले से रिलेटेड। सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसा फैसला दे दिया है जिससे Modi Sarkar बैकफुट पर आ सकती है। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी बांड यानी Electoral Bonds पर एक जबरदस्त झटका देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने Electoral Bonds यानी चुनावी बांड पर Modi Sarkar को झटका देते हुए इसे असंवैधानिक करार दिया है। बिल्कुल सही सुना आपने, चुनावी बांड जो है वो असंवैधानिक है और यहां से अब एक मुसीबत Modi Sarkar के लिए शुरू होती है, जो अभी तक सबसे अमीर पार्टी कहलाती थी, क्या वो सबसे गरीब पार्टी होने की कगार पे चली जाएगी? ये बात यहां इसलिए कह रहा हूं क्योंकि 2019 से लेकर अब तक का पूरा ब्यौरा यानी पूरी जानकारी सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई से मांगी है। एसबीआई चुनावी बांड जारी करता था, आपको पता है ना। और पांच जजों की पीठ, उन पांच जजों की पीठ में यह सब कुछ बताऊंगा आपको कि यह मामला क्या है और कैसे यहां Modi Sarkar को बड़ा झटका लगा है। एक तरफ आप जान रहे हैं कि आ, किसान जो हैं वो सड़कों पे हैं और झटके पे झटका दे रहे हैं, लेकिन ये ब्रेकिंग आप देखिए, असंवैधानिक है Electoral Bonds, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है चुनावी बांड जो है वो असंवैधानिक है। जो चुनावी चंदे मिलते हैं पार्टियों को वो असंवैधानिक है, जो Electoral Bonds की तरह की तरफ से दिया जाता है। Electoral Bonds सूचना के अधिकार का उल्लंघन है। वोटर को पार्टियों की फंडिंग के बारे में जानने का हक है, किस पार्टी को कितना पैसा मिल रहा है ये वोटर को जानना चाहिए। Electoral Bonds पर तत्काल रोक लगाए, ये बात सही, ये बात कही है अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने। पांच जजों की पीठ जिसमें चंद्र सी सीजेआई यानी chief justice of India D Y Chandrachud के अलावा न्यायमूर्ति संजीव खन्ना, न्यायमूर्ति बी आर गवई, न्यायमूर्ति जे बी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा, ये पांच की जो संवैधानिक पीठ थी, पांच जजों की संवैधानिक पीठ ने एक अहम फैसला सुनाया है और इस फैसले से अब बैकफुट पर नजर आने वाली है Modi Sarkar, क्योंकि सबसे ज्यादा चुनावी चंदे इन्हीं को मिलते रहे हैं। और इतना ही नहीं, अब आपको यह भी बताना पड़ेगा कि किस किस ने आपको चंदे दिए। चुनाव आयोग को भी यहां पर एक डायरेक्टिव यहां से भेजा गया है, जारी किया गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि आप अपनी वेबसाइट पर जिन जिन पार्टियों को जितने जितने पैसे मिले हैं वो सब वहां पे जारी करेंगे। और अभी तक जितने भी हैं, हो सकता है कि ये पैसे जो हैं वो लौटाने भी पड़े। तो ये असंवैधानिक और इस फैसले के पीछे की कहानी क्या है ये जरा आप तक हम पहुंचाना चाहेंगे। बहुत ही अहम बात यहां हम आप तक पहुंचा रहे हैं, एक ऐसी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं जहां से आने वाले समय में दोस्तों ये तय मानिए कि Modi Sarkar की, बीजेपी की मुश्किलें जो हैं वो और बढ़ जाएंगी। एक तरफ किसान सड़कों पे हैं, शंभू बॉर्डर पर क्या कुछ है वो हम आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं, आज भी पहुंचाएंगे वहां की पल पल की रिपोर्ट। लेकिन उससे पहले हम तो तैयारी कर रहे थे किसानों के आंदोलन पे अभी चर्चा जारी रखने की, लेकिन यहां पर एक इतनी बड़ी खबर आ गई कि यह खबर आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी है। चुनावी बॉन्ड, आप जानते हैं वोटर को पार्टियों की फंडिंग के बारे में जानने का अधिकार है। आप जिसको जिन जिन पार्टियों को वोट देते हैं तो वोटर कहलाते हैं, आप मतदाता कहलाते हैं, और आपको यह बात जानने का अधिकार है कि उस पार्टी को कौन पैसा दे रहा है, कहां से पैसा दे रहा है, कितना पैसा दे रहा है, यह जानना बहुत जरूरी है। और यह एक अहम फैसला आज सुना दिया है Supreme Court ने। पांच जजों की पीठ जिसमें जिसको लीड करते हुए CJI DY Chandrachud, DY Chandrachud के बारे में कहा जा रहा था कि वो पता नहीं क्या क्या, क्योंकि 370 पे एक अलग तरह का फैसला आया और उसके बाद जितनी भी चीजें हुई हैं उन सबको आपने देखा है, मगर Electoral Bonds पे जो फैसला है ये अपने आप में चौंकाने वाला फैसला है। एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को तीन हफ्तों में देनी होगी रिपोर्ट। तीन हफ्तों में पूरी रिपोर्ट एसबीआई ऑफ इंडिया दे दे कि आखिर ये पैसे कहां कहां से आए हैं। इससे आप ये जानिए कि न सिर्फ बीजेपी की चुनौतियां, बीजेपी की परेशानियां बढ़ गई हैं, बल्कि परेशानी अदानी की भी बढ़ जाएगी। और अदानी जैसे और भी कई व्यापारियों की परेशानी इसलिए बढ़ जाएगी क्योंकि अब सबका नाम सामने होगा कि किसने, किस व्यापारी ने किस पार्टी को कितने पैसे दिए, कितने पैसे चंदे में दिए, ये सब कुछ सामने होगा। Electoral Bonds सूचना के अधिकार का उल्लंघन है। Electoral Bonds जो है वो सूचना के अधिकार का उल्लंघन है। वोटर को पार्टियों की फंडिंग के बारे में जानने का पूरा हक है, ये सब कह रहे हैं। और इसीलिए इलेक्टोरल बॉन्ड्स पर तत्काल रोक का आदेश देता है Supreme Court. पांच जजों की संवैधानिक पीठ का यह बड़ा फैसला, और इस फैसले से आगे आप जानिए कि परिस्थितियां बिल्कुल बदलती हुई नजर आएंगी। बहुत बड़ी खबर दोस्तों, अपने आप में चौंकाने वाली खबर। इसलिए ये चौंकाने वाली खबर क्योंकि अभी तक किसी ने सोचा नहीं था कि Modi Sarkar के खिलाफ इतना बड़ा फैसला आ जाएगा। ये चुनावी बांड, चुनावी चंदे जिसको कहते हैं, चुनावी चंदा, और इस चुनावी चंदे में आप जानिए कि कहीं ना कहीं जो छुपे हुए पैसे, जो काला धन, इस पर भी उन्होंने अपनी बात रखी है। लेकिन सबसे पहले आपको यह भी बताऊं कि यह मसला है क्या। दरअसल दो पार्टियों ने, एडीआर आप जानते हैं, और दूसरा जो है वो एडीआर जो है वो एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म है, और उसके अलावा सीपीआई एम, सीपीआई एम ने, इन दोनों ने, यानी भारतीय भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी ने, या कहें कि मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी ने, इन दोनों एक ने एक याचिका दाखिल की थी कि चुनावी बॉन्ड में गड़बड़ झाला है, गड़बड़ी है और इस पर तत्काल रोक लगना चाहिए। इसमें पता होना चाहिए कि किसके पास, किस पार्टी के पास, किसके थ्रू कितना पैसा आ रहा है। पार्टियां जो हैं वो चंदे का हिसाब पूरा का पूरा दे देती थीं। अभी अभी कल ही एडीआर की एक रिपोर्ट आई है जिसमें आठ सौ, लगभग 800 करोड़ रुपए चंदे के रूप में एक साल में बीजेपी को मिले हैं, लेकिन वहीं पर कांग्रेस के पैसे कम हो गए हैं, लगभग 80 करोड़ रुपए मात्र मिले हैं कांग्रेस को। कहां 80 करोड़, कहां लगभग 800 करोड़, तो 90% ज्यादा पैसे जो बीजेपी को मिल रहे हैं, ये पैसे कौन दे रहा है, ये जानने का अधिकार यहां की जनता का है। अगर सूचना का अधिकार हमारे यहां लागू है, हमारे यहां आर्टिकल 19(1 लागू है, तो ये भी संविधान में, तो ये भी जानने का हक है। और इसलिए एक, अ, यहां, अ, याचिका दाखिल की गई थी। याचिका दायर करने के बाद इस पर सुनवाई हुई। नवंबर महीने में 5 जजों की पीठ ने 3 दिनों तक लगातार इस पर सुनवाई की थी और इस सुनवाई के बाद अब जो फैसला आज 15 अगस्त, अ, माफी चाहूंगा, 15 अप्रैल 2024 को ये जो फैसला आया है, अपने आप में एक अहम फैसला है। और इस फैसले के तहत 5 जजों की पीठ ने जो सुनवाई की, जिसमें, अ, डी वाई चंद्रचूड़ हैं, संजीव खन्ना हैं, बी आर गवई हैं, जे बी पारदीवाला हैं और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा हैं। इन 5 जजों की खंडपीठ ने लगातार 3 दिनों तक दलीलें सुनने के बाद इस मामले में आज अपना फैसला सुना दिया है। उस समय फैसला सुरक्षित रख लिया था, सुना दिया है फैसला। और उस फैसले में जो कहा जा रहा है उसमें यही कि ये Electoral Bond असंवैधानिक है, Electoral Bond सूचना के अधिकार का उल्लंघन है, वोटर को पार्टियों की फंडिंग के बारे में जानने का हक है, इलेक्टोरल बॉन्ड्स पर तत्काल रोक लगना चाहिए। इसके अलावा अ, ये आप देख रहे हैं कि CJI Chandrachud, न्यायमूर्ति संजीव खन्ना, बी आर गवई, जे बी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा की खंडपीठ ने, ये 5 जजों की संवैधानिक पीठ ने आज ये बहुत बड़ा फैसला सुना दिया है। और इस फैसले के तहत ये भी कहा गया है कि एसबीआई 3 हफ्ते के तहत, क्योंकि एसबीआई में ही ये पैसे जमा होते थे, एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में वही Electoral Bond जारी करता था। आपको अगर किसी पार्टी को पैसा देना है तो जाके उतने रुपए का बॉन्ड खरीद लीजिए और उनकी अकाउंट में पैसा चला जाएगा और ये गुप्त रखा जाएगा। ये सरकार ने ऐसी व्यवस्था की थी, Modi Sarkar ने ऐसी व्यवस्था की थी।